आज हम बात करेंगे केरी मिनाटी के बारे में जिन्होंने इंडिया में रोश्टिंग कल्चर की शुरुवात की सो केरी मिनाटी जिनका रियल नेम है अजे नागर का जन्म 12 जून 1999 को फर्दाबाद हर्याना में हुआ था केरी के अलावा उनके परिवार में मम्मी पापा और एक बड़ा भाई है जिनका नेम यश है जो की एक गिटारिस्ट एंड इलक्रोनिक म्यूजिक प्रोड्यूसर है तो केरी की स्कुलिंग DPS फेर्दावास से हुई बच्मन से ही केरी का मन पढ़ने में नहीं लगता था और वो घंटो अपना टाइम गेम्स खेलने में बेता दिया करते थे तो बात करते हैं केरी के यूट्यूब करियर की तो ये बात है 2010 की जब केरी 11 साल के थे तो उनकी द तरह से अपना पहला वीडियो उस पर बना डाला और अपने यूटूब चैनल जिसका नाम स्टील फेर्ज था उस पर अपलोड कर लिया उस वीडियो का अपलोड करने के बाद करने के बाद करी को फिलिंग आई कि यार बस अब तो यूटूब में ही कुछ न कुछ और हाँ वैसी भी ये चैनल अभी भी एक्जिस्ट करता है आप जाके देख सकते हैं सो जैस सर्च स्टील फेर्ज खेर ये तो बस अजय का एक शौक भर था बड़ धीरे अजय का ये शौक पैसन में बदलने लगा और वो यूटूब के लिए सीरेस हो गए और 15 साल की उमर म है तो कभी हाईला रितिक क्या आवाज मैं यानि केरी ने विदिन टू यर्स में काउंटर स्ट्राइक गेमपले के करीब 150 से ओपर वीडियो बना डाली बट इंडिया मुस्टाइम काफी कम लोगों को गेमपले देखना पसंद था और केरी की जितने भी 100-200 सब्सक्राइब से वो किवल केरी की फणी कमेंटरी के लिए गेमपले देखा करते थे इसलिए केरी ने अब चैनल का नेम अडिक्टेड एवन से बदल कर केरी धियोल रख दिया और आफ्टर रिब्रांडिंग हिस चैनल केरी ने अपनी सभी पुरानी और लो क्वाल्टी वाली करीब 150 किया यानि ये कॉंटेंट लोगो को अब काफी फसंद आने लगा और चैनल अपने धीसेंट रफ्तार से आगे बढ़ने लगा फिर करीब 23 अपरेल 2016 को केरी ने विद न्यू लोगो एंड न्यू चैनल आर्ट से अपने चैनल केरी दियोल का नेम चेंज करके केरी मिनाटी रख दिया और एक के बाद सभी क्रिंज सिंगर्स एंड डांसर की रोश्टिंग कर डाली उन्ही दिनों इंडिया में भुवन बाम बेटर नोन एज बीबी की वाइन्स काफी पॉपलर हो चुके थे आइनो वो अभी भी फेमस है बट किसी ने भी उस टाइम तक बीबी को र बढ़क गए और केरी को बुरा भला कहने लगे जो की होना भी था क्योंकि इंडिया में उस समय कई लोगों को पता ही नी था कि आखिर रोश्टिंग होती क्या है और कई लोगों के लिए ये एक न्यू एक्सपिरेंस भी था पर इस वीडियो को बीबी ने खुद सबसक्राइबर्स थे लेकिन बीबी की रोश्टिंग के बाद केरी का चैनल इंडिय में अपने जौनरा में सबसे फास्टेष्ट सबसक्राइबर्स गेन एक्जाम भी काफी नजदिक थे, इकोनोमिक्स का पेपर अगले दिन था, और यूटूब के चक्कर में साल भर केरी ने कुछ भी नहीं पढ़ा था, वो एक्जाम से एक रात पहले अपने पापा के पास गए, और कहा, पापा ये मुझसे नहीं होगा, और उनके पापा मुस्कुराए और बोले, चल ठीक है, कर ले तुझे जैसा करना है, तू कर, फिर क्या था, 100 के सब्सक्राबर्स कंप्लीट होने के बाद, कैरी ने अपने रेगुलर स्कूल से ड्रॉप आट लेके, ओपन स्कूल को परस्यू किया, और तब से अब तक यूट्यूब को ऐजे फूल टाइम करियर बनाया है, इसलिए फैमिली का सपोर्ट होना भी काफी जरूरी होता है, आपके आगे बढ़ने में, बटो कहते हैं न, सफलता पाने के लिए, कांटों के रास्तों से भी गुजरना पड़ता है, तो केरी की चैनल पे कॉपीराट स्ट्राइक्स आने शुरू हो गए, दस अगस 2016 को तो हद ही हो गए, जब केरी के चैनल पे एक साथ तीन स्ट्राइक्स आ गई थी, वो स्ट्राइक्स थी बाप और बक्चोद और नेपाली सिंगर भीम नरूला की तरब से, क्यूंकि केरी ने उनको रोष्ट किया था, जो कि दोनों क्रेटर्स को पसंद नहीं आए, और देर डाली स्ट्राइक्स, बट अपने फैन्स के प्यार और केरी की जुगार से, सारे स्ट्राइक्स वापस ले ले गई, और केरी का चैनल टर्मिनेट होने से बज़ गया, बट सिलसला कहा थमने वाला था वाउस, इसके बाद केरी को स्ट्राइक आई, बाबा सैगल की तरब से, क्यूंकि केरी ने बाबा सैगल के सौंग पे भी रोष्ट किया था, और काफी थ्रेट्स भी आने स्टार्ट हो गएते उनको अधर क्रेटर्स की तरफ से, इंसिडेंट के बाद सही केरी अब विद पर्मिशन रोष्ट करते हैं, उसके बाद तो आप सबको पता ही है कि रेस्ट इस हिस्टिरी, इस दरण केरी ने काफी लोगों का रोष्ट भी किया, जो कि केरी की वज़े से आज खुद भी सेलेब्रेटी बन चुके हैं, उनमें से धिंचक पूजा, ओमप्रकाष मिश्रा एंड दीपक कलाल, ना जाने कितने ये लोग केरी के वज़े से आज फेमस हो चुके हैं, तो चलो अब बात करते हैं, फ़न फेक्ट्स अबाउट केरी, जैसे बीबी अपने केरेक्टर के लिए फेमस है, वैसे ही केरी के भी दो तीन केरेक्टर्स हैं, उनमें से एक है ताउ, और दूसरा है मुंडल, क्या मुंडल ना मुंडल, और एक है मोहित, मोहित तुम लोगो यार, और मोहित को मैं सारी बाते बताताओं, और केरी के चैनल का नेम केरी देवल, उसके दोस्त नहीं सजेस्ट किया था, क्योंकि उस दिन वो कैरी के PC से गेम खेल ला था और चैनल का नेम कैरी देवल कर दिया जिसे बाद मैं कैरी ने ओफिशली चूज कर लिया वैसे कैरी के चैनल को तीन लोग और मैनेस करते हैं जिसमें उनके बिजनेस मैनेजिंग का काम अनिरुद भाई समालते हैं और अमन भाई सोचल मीडिया को तो लक्षे कैरी के शूट की लोकेशन को देखते हैं और एक इंटर्वी के दौरान कैरी ने बता है कि वो काफी इंट गेम के लिए और हाँ आज भी केरी अपने दूसरे चैनल केरी जलाइब में गेम स्क्रीम और अपने फैंज से इंट्रेक्शन जरूर करते हैं अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो आज के लिए बस इतना ही मैं जा रहा हूँ बाए